नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम स्नेल किल के ऊपर, जो कि picompney का आता है स्नेल किल, जिसको कि फीले मारने के लिए, स्नेल्स को मारने के लिए ज़बरदस्त दवाई माना जाता है। सिर्फ एक ही है जो मार्केट में आपको मिलता है, बहुत ही अच्छे results रहते हैं। हालांकि पहले भी मैंने एक वीडियो डाली थी इसके ऊपर, जिसके ऊपर ये दिखाया था कि किस तरीके से वो आकर्षित होती है इसकी तरफ। बट बहुत सारे दोस्तों में कमेंट भी उसमें आए थे कि कुछ को तो अच्छा रिजल्ट मिला, बहुत सारी जगहों पे वो नहीं भी मिलता है, कुछ एक छत्तीसगढ़ वगैरह, झारखंड वगैरह में वो नहीं मिलता है, कुछ एक या फिर कुछ एक शहरों में नहीं मिलता है, क्योंकि सभी जो है इसको नहीं रखते, थोड़ा कॉस्टली पड़ता ही है। और दूसरा, कुछ एक दोस्तों को जो है इसके रिज़ल्ट भी नहीं मिल रहे थे, क्यों कि उन्होंने यूज़ भी किया, उनको जो है स्नेल्स नहीं मरी। जो स्नेल्स हैं उनको कहीं पे जो है फीले भी कहा जाता है, कहीं ईल, कहीं उनको घोगा, कहीं पे छोटी होती हैं, कहीं पे बड़ी होती हैं, कहीं पे जो है शंख वाली होती हैं, कहीं बिना शंख वाली भी होती हैं, ब्लैक कलर की होती है, ब्राउन कलर की होती है, अलग अलग टाइप्स की होती हैं। बट हर तरह की स्नेल्स को ये कंट्रोल कर लेता है picompney का स्नेल किल। काफ़ी कॉस्टली भी पड़ता है और इसकी डिमांड जो रहती है वो बाज़ार में जो है, जहाँ पे किसानों को जो नकदी फसल लगाती है उनके वहाँ तो इसकी ज़रूरत रहती है, बट हर जगह इसका इस्तेमाल नहीं होता। तो बहुत सारे जो बीज भंडार वाले होते हैं या फिर जितने भी शॉप्स रहती हैं आपकी मेडिकल की जो भी दवाइयों की रहती है, बीजों की रहती है, वहाँ पे अवेलेबल नहीं रहती है। आपने दो चार शॉप्स में पता करना है, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। काफ़ी अच्छे इसके results रहते हैं। तो बात करेंगे आज की results क्यों नहीं मिलते, और दूसरा ये कि आपने कैसे इसको इस्तेमाल करना है और ज़्यादा results किस तरीके से आपको मिल सकते हैं, बेटर results कम दवाई में भी, क्योंकि काफ़ी कॉस्टली है। नौ सौ साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास किलो पड़ती है। सौ ग्राम भी आप लेते हो तो लगभग जो है कहीं पे सौ रुपये की सौ ग्राम देते हैं, कहीं डेढ़ सौ रुपये के आसपास सौ ग्राम देते हैं पैकिंग। और सबसे जो इसका जो रिज़ल्ट ना मिलने का जो मेन कारण रहता है दोस्तों, वो रहता है इसमें कि इसमें जो इसकी जो स्मेल रहती है, जो फ्रेगरेंस रहती है, जो इसमें तीखी स्मेल रहती है, वो जब अगर ख़त्म हो जाती है, वो उड़ जाती है, तो जो आपका सिलेंडर के शेप टाइप आपको जो है क्रिस्टल जो छोटे छोटे पीसेस मिलते हैं, लंबे लंबे से छोटे छोटे से पीसेस मिलते हैं, ब्राउनिश कलर, ब्राउनिश सॉरी बैंगनी कलर के, तो उनका जो है कोई रोल नहीं रहता। अगर वो हवा में खुले रहते हैं, उसको जो है टाइट पैकिंग रहती है, तभी इसको डब्बे में दिया जाता है। मैक्सिमम डब्बे के अंदर भी इसमें जो है एक और लिफाफे की पैकिंग रहती है ताकि इसकी हवा बाहर ना निकले, इसकी गैस बाहर ना निकले। और आपने देखा होगा कि खेत में आप इसको फेंकते हैं तो इसके results जो है वो तीन दिनों तक ही रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कभी कभार चार दिनों तक। मैक्सिमम जो रिज़ल्ट देखने को मिलते हैं वो एक दिन या दो दिन में ही आपको मिलते हैं। उसके बाद जैसे इसकी स्मेल हवा में उड़ जाती है, उसके बाद जो है स्नेल्स इसकी तरफ आकर्षित नहीं होती हैं। और एक रिज़ल्ट बेटर ये भी रहता है कि अगर एक स्नेल इसको खा लेती है और दूसरी स्नेल उसकी तरफ भी आकर्षित होती है, उसी स्नेल की तरफ जिसने इसको खाया हो, और उसके साथ वो जैसे इसके साथ कॉन्टैक्ट में आती है उसकी भी डेथ हो जाती है आगे।
और ज़्यादा बेटर results के लिए दोस्तों हम इसको मैस करेंगे। बहुत ही अच्छे results हैं, मुझे भी कमेंट में किसी ने बताया था, मैंने भी वो ट्राई किया, बहुत ही उम्दा results मिलते हैं, यानी कि 200 से 300 परसेंट results बढ़ जाते हैं। सबसे पहले आपने जो दो तीन या चार पाँच दाने लेने हैं, अपने अपने एरिया के हिसाब से देखना कि आपको कितने एरिया में आपने जो है दवाई डालनी है। आपने एरिया सेलेक्ट कर लिया अपना, उसके अकॉर्डिंग आपने जो है मैस करना है, उन्हें पीसना है, यानी कि उनकी पिसाई कर देनी है, बिल्कुल बारीक कर लीजिए, चाहे छोटे छोटे से पीसीज में कर लीजिए, जैसा भी आपको लगता है। बहुत ही ज़्यादा बारीक हो जाता है तो बेटर है, वो ज़्यादा एरिया कवर करेगा। उसके बाद आपने जो है चावल उबाल लेने हैं, चावल को उबाल लिया, अच्छे तरीके से उबाल करना है उनको, फिर ठंडा कर लीजिए। उसके बाद जो है चावल में इसको आपने मिक्स करना है, जो पीस लोगे आप दवाई को उसको चावल में अच्छे से मिक्स करना है और अच्छे तरीके से जो है हर एक चावल के दाने में जो है थोड़े बहुत कन लग जाए। उसके बाद खेत में जहाँ भी आपने डालना है, जितना भी एरिया आपका है, वहाँ पे जो है यूरिया की तरह बिखेर लीजिए इसको। और यूज़ करते बार दोस्तों ये करना है आपने कि ग्लव्स ले लीजिए, या अगर हाथों से करते हो नेक अपने डायरेक्ट, तो हाथों को अच्छे से साबुन से उसके बाद धो लेना है। खेत में जाने के बाद जब आप बिखेर दोगे तब भी आप ग्लव्स का इस्तेमाल करिए, या फिर हाथों से डायरेक्ट करते हो तो हाथों को अच्छे से साबुन से दो से तीन बार धो लेना है। और जिसमें टेक्निकल जो कंपोजिशन डली रहती है वो मेटल्डिहाइड जो है आपका दो पॉइंट पाँच परसेंट पैलेट्स में डल रहता है। और काफ़ी बेटर results हैं इसके, बहुत ही अच्छे results हैं, results में कोई कमी नहीं है। मैक्सिमम दोस्तों की ये कुछ एक के ऐसे कमेंट्स थे कि हमें रिज़ल्ट नहीं मिला। रिज़ल्ट ना मिलने के वही कारण है कि आपने जो है दुकान से मैक्सिमम कोई इसको किलो में नहीं लेता। बहुत सारे जो है जब आप छोटी पैकिंग्स लेते हो उसमें ये होता है कि दुकानदार ने जो है कभी कभार छोटी पैकिंग्स पैकिंग बनाई होती है 200 ग्राम की, 100 ग्राम की, और उसको पॉलीथीन में डाला होता है, उसको जो है मोमबत्ती से उसको सील कर देते हैं, उसमें थोड़ा बहुत स्पेस रह जाता है कभी कभार, या फिर उसने जो है जो दवाई का जो डब्बा रहता है उसका ढक्कन खुला रख दिया है, तो उससे भी जो है उसकी जो फ्रेगरेंस स्मेल रहती है वो उड़ जाती है, जिससे कि जो है चांसेस बहुत कम हो जाते हैं आपको रिज़ल्ट मिलने के। आपने हमेशा जो है एयर टाइट लेना है, पूरा डब्बा ले लीजिए, आप उसको चार पाँच साल तक यूज़ करते रहिए थोड़ा बहुत ही, क्योंकि लगता ही बहुत ही कम मात्रा में है ये, उसको थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल कीजिए, उससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे। या आपने ऐसे दुकानदार से लेना है जिसने डब्बे में बिल्कुल पैक रखा हो, काफ़ी ज़्यादा उसमें तीखी स्मेल हो, और आपने घर आके भी उसको जो बिल्कुल टाइट रखना है। बहुत सारे ऐसे करते हैं कि घर आते हैं थोड़ा सा फेंकते हैं, उसके बाद उसके बाद जो है वो खुले में उसको रख देते हैं। आपने दवाई को कभी भी खुले में नहीं रखना है, इसको बिल्कुल एयर टाइट बंद करके रखना है, ताकि इसमें हवा बाहर ना जा सके ना अंदर आ सके, और इसका जो दवाई है वो हवा में ना उड़े और आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले। और मैक्सिमम आपने ऐसा करना है कि शाम के समय जो है ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी है कि चार पाँच बजे के बाद या आप अपने इसको खेतों में बिखेरें जहाँ भी आपने डालना है। हमने भी जो है पीछे गोभी में लगाया था, बहुत ही ज़्यादा आतंक रहता है इनका। ज़्यादातर जो देखते हैं ज़्यादातर ये बाहर निकलती हैं, वो निकलती हैं बरसात के मौसम में। उस वक्त जो है बहुत ही भारी तादाद में जो है बाहर निकलती हैं। और ऐसा ध्यान रखना है दोस्तों, अगर बारिश हो जाती है तब भी जो है ये दवाई का असर ख़त्म हो जाता है। आपने थोड़ा ये देखना है कि मौसम साफ़ है थोड़ा, उस दौरान अगर चार पाँच घंटे तक ऐसा देखना है कि बारिश ना हो। अगर एकदम से बारिश हो जाती है तो दवाई आपकी ख़त्म हो जाती है, उससे आपको जो है रिज़ल्ट नहीं मिलेगा, बहुत कम results मिलते हैं। और अपने आप जो है ये इसमें ऐसी सुगंध रहती है, ऐसी जो उसकी स्मेल रहती है, वो अपने आप जो है स्नेल्स को अपनी तरफ आकर्षित करती हैं और वो खुद ब खुद जो है इसकी तरफ खींची जाती हैं और इसको खुद ब खुद जो है वो धीरे धीरे खाना शुरू करती हैं। आपने वीडियो में भी देखा होगा, इस वीडियो में वही वाला पिछला कुछ फुटेज डाल देंगे हम, जिसमें आप देखोगे कि स्नेल्स इसको स्नेल किस तरीके से इसको खाती रहती है धीरे धीरे और इसका झाग झाग बनता रहता है और एक ही जगह पे जो है ढेर लग जाता है दोस्तों। हमने कभी कभार जैसे देखा है कि चार पाँच पाँच सौ पहले हम एक एक पीस डालते थे तो वहाँ पे चार पाँच पाँच सौ तक जो है वो स्नेल्स इकट्ठे ही एक जगह जो है जत्थे में ढेर लगा हुआ हमें मिलता था। तो अब तो हम इसको अच्छे तरीके से बिखेर के ज़्यादा एरिया कवर कर लेते हैं, क्योंकि वैसे भी इसका रिजल्ट जो है आपको एक दो दिनों तक ही मिलेगा, उसके बाद जो है आगे को इसके रिज़ल्ट नहीं देखने को मिलते इतने ज़्यादा। तो एक से दो दिनों में ही अगर आप आज ही इसका छिड़का इसको फेंकते हो मिक्स करके चावल के साथ खेतों में, तो आप देखोगे सुबह कोई जो है मैक्सिमम सफाई कर लेगा, पूरी की पूरी स्नेल्स आपकी ख़त्म हो जाएंगी, आपकी फसल जो है वो बच जाएगी पूरी तरीके से, जो है ये काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देता है। तो ये तो बात होगी दोस्तों कि इसको किस तरीके से आप ज़्यादा इससे रिज़ल्ट ले सकते हो, दो से तीन गुना, और जो है आप किस तरीके से अच्छे रिजल्ट्स भी ले सकते हो, इससे स्नेल्स मरेंगी। यही रीज़न है कि आपको रिज़ल्ट नहीं मिलते कि आपने इसको खुले में रखा है, इसको हवा में आप रखते हो, इसको ये टाइट ही आपने हमेशा रखना है। और तीसरा ये कि ये मिलती नहीं है दोस्तों, तो आपने ऐसा करना है कि कहीं आपकी जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर रहती है शॉप्स, वहाँ पे जाके आपने पता करना है एक दो जगह पे। ऑनलाइन शायद ही मिलती है, मैंने भी इसको ट्राई किया था, ऑनलाइन साइट्स पे भी नहीं इतनी ज़्यादा अवेलेबल है। तो आप इसको जो है आपके दो चार जगह पे आप इसको जो है पता कीजिए, आपको मिल जाएगी। काफ़ी अच्छे results रहते हैं, बहुत सारे दोस्त इस चीज़ से परेशान रहते हैं इनसे, क्योंकि ये काफ़ी भारी तादाद में जो है ये फसलों को नुकसान पहुंचाती हैं। और स्प्रे वगैरह से, kitnashak से भी ये नहीं मरती है, क्योंकि ये शाम के समय, रात के समय काफ़ी ज़्यादा अटैक करती है। और मैंने नहीं देखा इसका इतना ज़्यादा जो है results मिलता भी है, कोई भी inscticide आप इसके ऊपर छिड़काव करते हो तो। तो इसी के साथ दोस्तों, अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलते हैं और भी नए अपडेट्स के साथ।